धर्म एक ऐसी चीज़ है जो अक्सर लोगों को इंसानियत से थोड़ा दूर खींच लेती है। इस चीज़ का सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं हमारे देश के कुछ घटिया पॉलिटिशियन, जो लोगों को आपस में लड़ाने का काम करते हैं और अपने झूठे प्रोपेगेंडा को ज़बरदस्ती दुनिया में फैलाते रहते हैं। लेकिन किसी ने कभी सोचा है ये जो हिंदू मुस्लिम वाला गेम हम खेलते रहते हैं, इसमें नुकसान आखिर है किसका? ये बड़े बड़े नेता लोगों का या फिर हम जैसे आम इंसान का जो अपना रिमोट कंट्रोल किसी दूसरे के हाथों में दे देते हैं? सोच के देखिएगा, जवाब आपको ज़रूर मिलेगा। इस टॉपिक को हवा दी है एक नई फिल्म ने, जिसको देखकर ऐसा लगता है मानो फिल्म के मेकर्स फिल्म से ज़्यादा एक ऐसी कहानी सुनाना चाहते हैं जिसका सिर्फ एक एजेंडा है, एक धर्म को ऊपर दिखाना और दूसरे को एकदम बेवकूफ़ और नीचे दिखाना। ये तो गलत बात है ना। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Diksha, welcome to filmy review of Batla House. 19 सितंबर 2008 को दिल्ली के batla house एरिया में एक पुलिस एनकाउंटर हुआ था, जिसमें दो टेररिस्ट को मार दिया गया था और बाकी दो को अरेस्ट कर लिया गया था। लेकिन बात यहाँ तक नहीं रुकी। इसके बाद इस एनकाउंटर पे काफ़ी सारे सवाल खड़े कर दिए गए और लोगों ने तो यहाँ तक बोला था कि पुलिस ने नकली एनकाउंटर करके बेकसूर कॉलेज स्टूडेंट्स की जान ले ली थी। इस कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक के अराउंड ही फिल्म batla house को बनाया गया है, जो Delhi police के ऊपर उठाए गए सवालों के जवाब देने का काम करती है। लेकिन फिल्म के मेकर्स ने 4-5 मिनट लंबा एक डिस्क्लेमर भी डाला है जो ये क्लियर कर देता है कि ये फिल्म रियल बिल्कुल भी नहीं है, ये बस आपको एक फिक्शनल स्टोरी दिखा रहे हैं। देखो, फिल्म का कॉन्सेप्ट काफ़ी अच्छा है, लेकिन जिस तरीके से फिल्म पर ध्यान ना देकर एक एजेंडा फैलाने की कोशिश की गई है, उसकी वजह से फिल्म का पूरा सत्यानाश हो जाता है। फिल्म में स्टोरी के नाम पे सिर्फ आपको आधे घंटे का कंटेंट मिलेगा, जिसमें बेमतलब के डायलॉग्स डाल के इसको 2.5 घंटे तक लंबा खींच दिया गया है। जिस तरीके का कंटेंट आप जॉन की मूवी से एक्सपेक्ट करते हैं वो आपको इस फिल्म में बिल्कुल नहीं मिलेगा। फिल्म में म्यूजिक के नाम पे आइटम सॉन्ग और रोमांटिक सॉन्ग को डाला गया है, जिसकी स्टोरी लाइन में कहीं से भी फिट नहीं बैठते हैं। फिल्म को वीक बना देता है इसका खराब डायरेक्शन, जो कहानी को अटपटा सा बना देता है। मतलब कोई भी सीन कहीं से भी शुरू हो जाता है और कहीं पे भी खत्म हो जाता है। फिल्म में बेमतलब की लव स्टोरी दिखाने की भी कोशिश की गई है, जिसका ना तो सर है ना पैर है, लेकिन फिर भी जब तक फिल्म में रोमांस ना डाला जाए तो फिल्म तो पूरी होती नहीं है। धन्य है हमारा बॉलीवुड। फिल्म में John Abraham काफ़ी पावरफुल रोल प्ले कर रहे हैं। जिस तरीके से उन्होंने एक पुलिस ऑफिसर के कैरेक्टर को जिया है, उसमें उनकी मेहनत साफ नजर आती है। उनके एक्शन सीन्स थोड़े कम हैं, लेकिन जितने हैं वो काफ़ी रियलिस्टिक लगते हैं। जिस तरीके से वो एक नो नॉनसेंस कैरेक्टर को प्ले करते हैं, आप उनकी एक्टिंग परफॉर्मेंस के फ़ैन बन जाते हैं। फिल्म की सबसे बड़ी कमजोरी है इसकी फीमेल एक्टर्स, जो फिल्म की स्टोरी में बिल्कुल भी फिट नहीं बैठती हैं और आपको ये सोचने पे मजबूर कर देती हैं कि मैंने फिल्म देखने का मन बना के कोई गलती तो नहीं की है। मृणाल ठाकुर के एक्सप्रेशन इतने ज़्यादा वीक हैं कि कहीं कहीं पर आपको उनको देखकर गुस्सा आने लगता है और उनके डायलॉग सुनकर आप इरिटेट हो जाते हैं। बात करूँ नोरा फतेही की तो उनका डांस अच्छा है, लेकिन फिल्म में उसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन इन सबको आप भूल जाएं, फिल्म के सबसे बड़े विलन है इसमें डाले गए एजेंडा वाले डायलॉग्स, जो फिल्म को इसकी स्टोरी लाइन से थोड़ा दूर कर देते हैं। फिल्म में डांस चल रहा हो या फिर कोर्ट वाला सीन, लेकिन उसमें धर्म डालना ज़रूरी है क्या? नहीं, मतलब आप क्या दिखाना चाहते हो? इंडिया में हर इंसान उसके धर्म से जाना जाता है। मैं जिस सोसाइटी में रहती हूँ उसमें इंसानों को इंसानों की तरह देखा जाता है, ना कि हिंदू मुस्लिम की तरह। मुझे नहीं पता फिल्म के मेकर्स की क्या मजबूरी थी कि उनको कहानी से ज़्यादा मेहनत धर्म वाले डायलॉग्स लिखने के लिए करनी पड़ी।
लेकिन वो डायलॉग्स और कहानी दोनों चीज़ों में एकदम फेल हो गए हैं। कम शब्दों में बोलूँ तो batla house एक ऐसी फिल्म है जिसकी कहानी को आप 5-10 मिनट में ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से इसमें आइटम सॉन्ग और फालतू के डायलॉग्स का तड़का लगाकर इसको 2.5 घंटे तक खींच दिया गया है, उसका असर आपके दिमाग पर गहरा पड़ सकता है। हाँ, लेकिन अगर आप उन महान लोगों में से हैं जिनको धर्म का खेल खेलने में सुकून मिलता है तो batla house आपके लिए जन्नत की तरह साबित होने वाली है। मेरी तरफ से batla house को 5 में से 2 स्टार, 1 स्टार फिल्म में John Abraham की दमदार परफॉर्मेंस के लिए और 1 स्टार फिल्म के एक्शन सीन्स को रियलिस्टिक रखने के लिए, वरना बॉलीवुड की फिल्मों में प्लेन से ज़्यादा इंसान उड़ते हुए पाए जाते हैं। बात करूँ नेगेटिव्स की तो 1 स्टार कटेगा फिल्म में डाले गए बेफालतू के डायलॉग्स के लिए जो काफ़ी बायस्ड और अनफेयर लगते हैं। 1 स्टार कटेगा फिल्म के डायरेक्शन के लिए जो कहानी में कहीं भी आइटम सॉन्ग घुसाने की ताकत रखता है। हाफ स्टार कटेगा फिल्म में फीमेल एक्टर्स की काफ़ी ज़्यादा वीक परफॉर्मेंस के लिए और हाफ स्टार फिल्म की एडिटिंग के लिए। बाकी अगर आप फिल्म देखने के बाद थिएटर से सही सलामत बाहर आने में सफल हो गए हैं तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.